नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे ओके Pay Later App के बारे में। आपको बता दूं, जल्द ही सबको मिलने वाला है ओके क्रेडिट की तरफ से पे लेटर ऑप्शन, उसी के बारे में बात करेंगे। वीडियो पहली बार देखें तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब। आपको बताना चाहूँगा कि जो मेरा फ्रेंड है मोहित, नेक्स्ट टेक मोहित के नाम से चैनल है, उसको ये ऑफर मिला है और आपको भी जो भी यूज़ करते हैं ओके क्रेडिट, उनको ये ऑफर मिलने वाला है। और साथ ही साथ ये भी बताना चाहूँगा कि आप अगर अभी यूज़ नहीं करते हैं तो आप ओके क्रेडिट जो ऐप है उसको आप यूज़ कर सकते हैं। उसमें अगर बात करूँ उस ऐप के बारे में तो जैसे आपका खर्चा क्या है, या फिर आप शॉप के लिए उसको यूज़ कर सकते हैं। डेली आप उसमें अपना रूटीन बना सकते हैं, जैसे डेली का खर्चा वगैरह कोई लिखता है तो वो भी वहाँ पे आप लिख सकते हैं। किसी को आपने उधार दिया है तो वो भी आप उस, उसमें लिख सकते हैं। अगर मैं अपनी बात करूं तो जैसे मैं किसी फ्रेंड को देता हूं कुछ रुपीज़ तो उसके नाम से उसमें एक अकाउंट बन जाता है। या फिर जैसे I T R G S T का काम करता हूं तो उसमें किससे कितना पैसा लेना है वो भी उसमें रहता है। एक हिसाब से डाटा उसको कह सकते हैं आप, या खा, ओ, खाता बुक वगैरह भी आपने सुना होगा, तो उसी प्रकार से ओके क्रेडिट भी है, जानते भी होंगे आपने, आप जानते भी होंगे और उसकी कई सारी एड भी आपने देखी होंगी। बीच में आईपीएल चल रहा था तब भी वो कई ऑफ़र लेकर के आ रहे थे, वहाँ पे आ, कुछ कैशबैक वगैरह का वहाँ पे ऑप्शंस आपको देखने को मिल रहा था। तो ओके क्रेडिट में ही अब आपको ओके Pay Later की सर्विस जो है आपको मिलने वाली है। चलिए उसके बारे में स्टेप बाय स्टेप बात करते हैं। और आपको ये बताना चाहूँगा कि ओके क्रेडिट ऐप एक आप ये समझ सकते हैं कि डेली बुक आप जो मेंटेन करते हैं, डेली का आपका खर्चा क्या होता है, चाहे शॉप के लिए यूज़ करो चाहे आप पर्सनल उसको ऐप को यूज़ करो, दोनों तरह से आप कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं स्टेप बाय स्टेप, चलना पड़ेगा स्क्रीन पर। जिस तरह से मैं स्क्रीन पे आपको समझाता हूं तो स्टेप बाय स्टेप स्क्रीन चलेगी, उसके बाद आपको उसमें ये भी समझ आएगा कि अकाउंट कैसे बनाना है, कैसे आपको किस प्रकार से ऑफर मिलेगा। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, ये व्हाट्सएप पर ओके क्रेडिट का मैसेज आया था और यहाँ पर लिखा था दस हज़ार instant credit line is available for you, यानी कि मोहित को। तो वहाँ पर चेक डिटेल के लिए लिंक भी दिया गया था और reply with one if you link is not clickable. तो वहाँ पे ये भी कहा गया कि अगर क्लिक नहीं हो रहा है लिंक पर तो आप एक वहाँ पर रिप्लाई कर सकते हैं, तो शायद वो दोबारा से भेजेंगे। तो जैसे ही इस पर क्लिक किया, आपको वो जो ओके क्रेडिट है उस ऐप पे लेकर के चला जाता है। वहाँ पर देखिए अप्रूव्ड क्रेडिट लिमिट यहाँ पे दस हज़ार के इस तरह से कुछ दिख जाएगा आपको। अमाउंट ऊपर नीचे थोड़ा हो सकता है, किसी को पाँच हज़ार, किसी को दस हज़ार, किसी को आठ हज़ार, किसी को दो हज़ार, वो उसके प्रोफाइल पे डिपेंड करता है कि उसको कितना क्रेडिट लिमिट मिलेगा, मेरे मुझे जितना लगता है। तो यहाँ पे देखिए क्रेडिट का जो साइकिल होगा वो पंद्रह दिन का होगा। जीरो इंटरेस्ट रेट यहाँ पे लिखा हुआ है zero point two five per day fees post fifteen days, यानी कि पंद्रह दिन बाद आपको जीरो पॉइंट पच्चीस जो होगी आपकी पेनल्टी है वो जो लगेगी। उसके बाद डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो पैन कार्ड, यहाँ पर PAN card number, verify identity यानी कि आपका आधार कार्ड लग जाएगा और आपका जो क्रेडिट है वो देखने को मिल जाएगा अगर आप ये दोनों चीज़ प्रोवाइड करते हैं तो।
उसके बाद कंटिन्यू कर दीजिए और यहाँ पे दो मिनट का प्रोसेस बताया गया है कि लगेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डालना है PAN number, date of birth डालनी है आपको जो पैन नंबर में आपकी होती है। अगर आप पहले भी कोई ऐप यूज़ करते होंगे तो आपको अच्छे से समझ आएगा कि पैन कार्ड और उसका डेट ऑफ बर्थ जो है यहाँ पर वो डाल देना है। उसके बाद जैसे ही इसको डालेंगे उसके बाद कंटिन्यू करेंगे तो आपसे उसके बाद आधार मांग लिया जाएगा, यानी कि जो आपका आधार कार्ड है उसको मांग लिया जाएगा। वहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा। एक आपको वहाँ पे ऑप्शन मिलेगा कि आप उसको ओटीपी के ज़रिए, यानी कि जो ओटीपी आता है यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो कि verify Aadhaar detail from government records, ठीक है, इस तरह से आएगा, जिसमें ओटीपी के ज़रिए मुझे लगता है अपडेट होगा। और एक ऑप्शन यहाँ पे मिलता है ऑफलाइन भी आप अपलोड कर सकते हैं, यानी कि आधार जो है उसको अपलोड करेंगे और एक सेल्फी भी आपकी ले ली जाएगी यहाँ पर, ताकि उनको जो अप, अप, जो अप्लाई कर रहे हैं वो जेन्युइन पर्सन है और जिनका डॉक्यूमेंट्स लग रहा है वही है या नहीं, उसके लिए मुझे लगता है सेल्फी ले ली जाती है, यानी कि पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आपकी खींची जाती है। उसके बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई कर देना है। वेरीफाई करने में आइडेंटिटी वेरीफाइड इस तरह से लिख के आ जाएगा। हो सकता है यहाँ पे आपको थोड़ा सा समय व्यतीत करना पड़े, तो आप इंतज़ार भी कर सकते हैं। और इसके बाद का जो ऑप्शन है वहाँ पर आपको एक जो इनका टर्म एंड कंडीशन का फॉर्म होता है, जो साइन इन करना पड़ता है, चेकआउट करना पड़ता है, तो एक बार इसको रीड आउट ज़रूर कर लेना, जो कि इस तरह से कि जब भी आप कोई पे लेटर सर्विस लेते हैं या फिर क्रेडिट कार्ड लेते हैं या कभी भी टर्म एंड कंडीशन आपसे एक्सेप्ट की जा करवाई जाती है, आपको चेकआउट किया जाता है, टर्म एंड कंडीशन देखिए लिखा है, तो उसको पढ़िएगा ज़रूर एक बार, चाहे एक बार नज़र ही मार लीजिएगा मेन मेन पॉइंट पर। तो उसके बाद जैसे ही कंटिन्यू कर देंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे, वहाँ पे अवेलेबल लिमिट देखिए यहाँ पे मिल जाएगी आपको दस हज़ार। मैंने पहले ही बताया किसी को पाँच हज़ार, किसी को आठ हज़ार, किसी को दो हज़ार यहाँ पर मिल सकती है। उसके बाद यहाँ पे क्रेडिट लिमिट और अवेलेबल लिमिट दोनों ही दस हज़ार दिखाया गया है, क्योंकि अभी तक यूज़ नहीं किया है। बिल ड्यू डेट भी वहाँ पे आ गई है कि तेईस सितंबर 2022 को जो है वहाँ पर आपको ड्यू डेट का ऑप्शन मिल जाएगा। वहाँ पे यानी कि यहाँ पर कब ड्यू डेट होगी वो आपको दिखा दिया जाएगा। उसके बाद नीचे देखिए पे का ऑप्शन भी यहाँ पे आपको मिल जाता है। उससे पहले आपको बता दूँ, इस तरह से कुछ नोटिफिकेशन भी आपको ओके क्रेडिट का जो ऐप है वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि ओके पे लेटर, जहाँ पे जितनी भी क्रेडिट लिमिट आपको अप्रूव्ड हुई होगी या फिर जैसे ही आप डॉक्यूमेंट्स दे देंगे उसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन आ जाएगा, congrats you have up to ten thousand credit limit, इस तरह से यहाँ पे लिखा हुआ है। मैं फिर बता दूँ, अमाउंट ऊपर नीचे आपका हो सकता है आपके प्रोफाइल के अनुसार। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर जो यहाँ पर लेट फीस है वो यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट टू फाइव है। जैसा कि आप देख रहे हैं एग्जांपल भी यहाँ पे लिखा है पाँच हज़ार रुपये पर ड्यू ड्यू जो ऑन ड्यू डेट है एक दिन प्लस वन लिखा हुआ है, तो वहाँ पे आपको पाँच हज़ार बारह पॉइंट पचास रुपये देना होगा। और अगर तीन दिन हो जाते हैं शायद तो वहाँ पर पाँच हज़ार सैंतीस रुपये आपको देना होगा।
उसके बाद यहाँ पे देखिए ट्रांजैक्शन और पेनल्टी भी लिखा हुआ है। तो चलिए हम बात कर लेते हैं ट्रांजैक्शन चार्जेस के, जो यहाँ पे आपको देखने को नीचे मिल रहा होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे वहाँ पर आपको जो ट्रांजैक्शन चार्जेस है वो दिख जाएगा। वैसे स्टार्टिंग में आपने देखा ही होगा जो ट्रांजैक्शन चार्जेस है वो वन परसेंट यहाँ पे सिर्फ लग रहा है। आप यहाँ पर फिर से आपको कहना चाहूँगा कि आपको सोचना है कि आपको वन परसेंट चार्जेस के साथ जो भी लिमिट यहाँ पे आपको मिलेगी वो आपको यूज़ करना है या नहीं करना है। तो एग्जाम्पल यहाँ पर भी दिया गया हुआ है, पाँच हज़ार पर वन परसेंट के हिसाब से पचास रुपये यहाँ पर लग रहा है और यूज्ड क्रेडिट लिखा हुआ है, यहाँ पर क्रेडिट यूज्ड लिखा हुआ है पाँच हज़ार पचास, यानी कि इतना डिडक्ट होगा जब आप इसको ट्रांजेक्शन करते हैं तब। उसके बाद बात कर लेते हैं पेनल्टी जो इसमें लगने वाली है उसकी। और जैसे ही आप इसमें पेनल्टी जो होगी 250 ऑन सिक्स्थ डे यहाँ पे लिखा हुआ है। This charge is applicable on six day of due date, यानी कि छठे दिन पे आपको ये चार्ज लगेगा, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है in case not settle the used amount. अगर आप अमाउंट जो यूज़ करते हैं वो पेमेंट नहीं करते हैं तो छठे दिन आपको ढाई सौ रुपये लगेंगे, ठीक है। और देखिए यहाँ पे कुछ नीचे एग्जाम्पल्स भी दिए हुए हैं, तो इससे भी आप समझ सकते हैं। ड्यू डेट, ये ड्यू डेट वाला वो पहले वाला जो मैंने आपको बताया वो है। बाकी आप यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे छठे दिन आपको जो वहाँ पे लगा हुआ था पचहत्तर रुपये प्लस ढाई सौ लग जाएगा। अब बात करते हैं पेमेंट के, तो जैसा कि मैंने आपको बताया इसमें आप मेंटेन करते हैं आपके खर्चे, आपको किससे कितना लेना है, शॉप पे यूज़ करते हैं तो वहीं पर आपको किसी को पेमेंट करना है तो भी कर सकते हैं इसी ऐप से, और आपको रिसीव करना है तो भी इसी में कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए मोहित ने मेरे ही अकाउंट में ट्रांसफ़र करने की कोशिश की, तो वहाँ पे देखिए पे नाउ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, जो भी आप यहाँ पे बनाएंगे, यहाँ पे आप देख रहे होंगे, यहाँ पे आपके जो जिनको भी आपको पेमेंट करना है वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। उसके बाद मोहित ने मुझे ही सेंड करने की कोशिश की, तो वहाँ पे देखिए एक हज़ार रुपये अपने दस हज़ार में से सेंड कर रहे हैं। मान लीजिए किसी को सेंड आप कर रहे हैं तो वहाँ पे एक हज़ार पे एक परसेंट के हिसाब से दस रुपये जो है आपका चार्ज लग गया, बाकी पे नाउ करेंगे तो उसके बाद हो जाएगा। तो देखा आपने, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है इसका, और जिसको ऑफ़र ये मिलेगा और जिसको व्हाट्सअप इस तरह से आया होगा जैसे मोहित को आया था उसी तरह से आपको भी आ जाएगा। और उसके बाद आप प्रोसेस कंप्लीट करेंगे तो आपको जो लिमिट आपके अकॉर्डिंग जो भी क्रेडिट स्कोर आपका होगा, आपकी जो प्रोफाइल होगी उसके हिसाब से आपको मिल जाएगा। उसके बाद आप इसको यूज़ कर पाएंगे। कुछ चार्जेस वगैरह भी हैं जो कि मैंने आपको वीडियो में बताया, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। मुझसे कुछ रह गया हो तो कमेंट करिए ताकि मुझे भी पता चले, लोगों को भी पता चले। आपको लगता है कि इसमें कुछ ऐसा था जो मैंने आपको नहीं बताया, आप पहले से यूज़ कर रहे थे इसको, तो वो भी कमेंट कर सकते हैं ताकि सबको पता चले। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।